अलो फ्रेंज कैसो आप सब वेलकम है अपना चैनल ऐसे एलक्टिकल्स पे तो फ्रेंज आज का वीडियो हमारा है अंडरग्राउंड हाउश वाइरिंग में वाइर को कैसे डालते हैं तो यह हमारा पाट टू वीडियो है पाट वन मैंने बना दिया लिंक डिस्क्रिप्शन मे लेजेगा तो फ्रेंज अगर आप यह जानना चाहते हैं सीखना चाहते हैं तो वीडियो को सुरू से अंतक जरूर देखिए और गौर से सुनिए समझे अगर आपके मन में किसी तरह का सवाल हो या सुझा हो तो प्लीज हमें कमेंट्स जरूर कीजेगा तो चलिए दूस्तो कि सबसे पहले का इनसुलेशन रिमूब कर लेंगे जितना भी वाइर हमें यूज में लाना तो अगर आप चाहे तो वाइर कंटर से वाइर का इसूर रिमूब कर सकते हैं या प्लायर से रिमूब कर सकते हैं तो सभी वायर आप जितना भी आप इंसुलेसर रिमूब किये हैं आपस में इस तरह से आपको ट्विस्ट कर देना है दोस्तों अच्छी तरीके से ट्विस्ट करना तो इस तरह से वायर को मोड़ना है आप देख सकते हैं हमने यहां पे वायर को मोड़ लिया है और ट आप स्पिरिंग का भी यूज कर सकते हैं तो हमें आप इस तरह से देख सकते हैं डाल दिया है ओपर हमारा जक्सन का पॉइंट था वहां पे हमारा वायर निकल गया है इस तरह से आप को मोड लेना है मोडने के बाद दोस्तो आप इस तरह से आपको वायर फसाना आए ठीक है आप इस तरह से वायर को फसा लिजिए और वायर का जो इंसिलेशन आप रिमूब किया है इस तरह से आपको मोड़ना है प्लायर से फूल टाइट करना है अच्छी तरीके से टाइट करना है दोस्तो धीला नहीं रखना है और टाइट करने के बाद दोस्तो इसमें हम लए है तो बेंड अगर आपका पड़ जाए आपका टेप कम रहेगा टेप कम लगाएंगे तो छूड जाता है वायर बीच में कोई कुछ वायर जाता है कुछ वायर पाइप में ही रह जाता है तो इस तरह से हम जक्सर पॉइंट से वायर को खिच लेते हैं और आप देख स दोस्तो हम Pencil box से हमारा पाइप यहां पे डाउन होगा है तो consol box में हम यह इस्टील वायर डालेंगे तो वहां पे हमारा कर लेना है और एक हास से हम दोस्तों यहां पे खीच रहे हैं इस टील वायर को और एक हास से वायर को खीचते हैं अच्छी तरीके से दोस्तों आसानी से पाइप में हमारा वायर चला जाता है अगर आपका पाइप अगर अच्छी तरीके से डाला गया है तो तो फ्रेंस उसके अब देख सकते हैं अभी इंटा में हमाने दिवाल में यू maira के लिए हम earlier दोने के लिए हम हमारे पास दोने बंडल वाय है में जो वाय्ड के लिए हम यूजक वैड़ना थ में खनी मुंपार है ie रहे ज्ञाव बंडल मुनदार ही a.w da आपको डालना है वियु Vy आपका पोइट है तो डालना है तो देजिए अगर दिवाल में जक्षन लगाएं है लाइट के लिए तो ओंप भी वायर ड़ीजये तरह से सेम को डालना है यहाँ पर आधे सकते हैं हम यह जो इसका की वायर हमारा आगया है यह एक युझा All our MV कर रहा है तो अभी बता देंगे दोस्तों को वायर कौन सी वायर कितने मिमकी वायर कि कि यूच करने वाले हैं तोब हमारा बाकी है दोस्तों सेम इसी तरह से दोस्तों आपको करना यहां पर फैन बाक्स में देख सकते हैं हमने पहले डाल दिया है तो यह स्टील वायर हमारा फैन बाक्स में आ गया है और फैन बाक्स में यहां पर देख सकते हैं फैन के लिए हमने वायर यहां पर ड्रॉप कर दिया यानि डाल दिया है और यह जो स्टील वायर है दोस्तों यह वायर हम लगाना है यानि कंशिल बॉक्स है तो उसमें हमें वायर डाल देना है तो इसी तरह डाला जाता है दोस्तों अगर बारी-बारी मैं दोस्तों बनाओं दोस्तों अगर एक लाइट का वायर डाल के दिखाओं तो वीडियो बहुत जादी लंबी हो जाएगी अगर आप पसंद भी नहीं करेंगे तो इस तरह से आप देख सकते हैं वायर वहां पे डालने के बाद कटिंग कर देंगे वायर अगर बढ़ा रहेगा तो नीचे जो हमारा बंडल से वायर आया है उसे खीच लेंगे इस तरह से टाइट कर लेंगे दोस्तों तो सेम इसी तरह से सारा जितना हमें डालना है यह %. यह तो यहां पर आप देख सकते हैं यहुं पोइंट हो में भाकी है और यह हमारा दिवाल अ वगया है उपर भी हमारा जितना भी कंशिल बॉक्स कसी लाइट सिलिंग में लगाना है और फैन बाक्स में हमने का प्वाइर जाल दिया है रहेद को अची तरीके से डाल दिया है यह हमारा शे मॉडल का बॉ'd है इसमें भी लाइड गाल दिया है और यह फैंस तरह से आपको वायर तो फिर इन सबसे सिंपल तरीका यह की आप देख सकते हैं यह सारा एक एम का वायर जो है लेड कलर। ए यह हमारा फ्रेस वाइर है यह हमारा लाइक का पॉइंट है दोस्तो जितना भी हमारा न्यूट्रल वायर हो जाएगा तो इसको भी सेम हमारा दोस्तो टेपिंग कर लेना है यह भी आसानी हो जाएगा वायरिंग करने में ठीक है फिरेंस अगर आप कलर वायर डालते हैं तो आपको वायरिंग करने में कोई दिक्कत नहीं होगी और यहां पे हमारा 4 mm का वायर है दो तो फिर इन जब हमारा MCB box ready हो जाएगा जब हमें main connection करना रहेगा तो फिर 4 mm की वायर हम इसमें डालेंगे और यहां पे जो 5 mm की वायर है दोस्तों यहीं से हमारा 6 model का जू जहां पे board है और power board के लिए यहीं से supply चला जाएगा तो इसी तरह से आप टेपिंग कर लिजे तो जो हमारा हारा कलर का वायर है अर्थिंग का वायर है और सफेद वायर हमारा इन वाटर का तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते है नेक्ट वीडियो के साथ